Hello friends, welcome to Fly Academy. I am PUSHPENDRA DHAKAD. देखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि इंग्लिश बोलने के लिए आपको बहुत सारे वर्ड्स आने चाहिए, वोकेबलरीज आपको बहुत लंबी आनी चाहिए, आपको फुल इंग्लिश में बोलना है, आपको ग्रामर रूल्स आना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप इंग्लिश बहुत आराम से सीख सकते हैं अगर आपको कुछ कुछ वर्ड्स अगर आते हैं तो। मैं देखिएगा बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि आपको बहुत कुछ आना चाहिए, लेकिन अगर आपको बहुत कम शब्द भी आते हैं तो वो भी बहुत छोटी बात नहीं होती है, आप उनसे बहुत अच्छी इंग्लिश बोल सकते हैं। देखिएगा, अच्छी इंग्लिश बोलने के लिए उतना ही अच्छा कॉन्फिडेंस हमें चाहिए, बाकी कुछ भी हमें नहीं। तो इंग्लिश अगर आपको बोलना है तो आपको कुछ वर्ड्स आपको अगर याद हैं, आपको पता है, तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप फुल टू इंग्लिश बोलें। अगर आप अभी अगर आप सिर्फ उन्हीं वर्ड्स को ही इंग्लिश में बोलते हैं तो भी आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी और सुंदर होगी। तो चलिए इसी के साथ हम शुरू करते हैं। तो पहला वर्ड आता है आपका ऑकवर्ड। जी हाँ, ऑकवर्ड एक एडजेक्टिव होता है। ऑकवर्ड, ऑकवर्ड मीन्स होता है अटपटा, अजीब। जैसे आपको कोई चीज़ बहुत, कहते हैं ना, अरे तो मुझे बहुत ऑकवर्ड फील हो रहा है, मीन्स मुझे बहुत अटपटा लग रहा है। आप कभी कई बार कहते हैं कि यार ये चीज़ से मुझे बहुत ऑकवर्ड फील हो रहा है, मीन्स आपको बहुत अटपटा लग रहा है, अजीब लग रहा है। तो इस तरीके से आप ऑकवर्ड वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं अटायर। जी हाँ, अटायर, किसी का भी अटायर मतलब पहनावा। कहते हैं यार उसका अटायर बहुत अच्छा है, उसका अटायर बड़ा शानदार है। अटायर मीन्स होता है आपका पहनावा, अटायर, अटायर आपका नाउन होता है। अब आता है आपका अटैचमेंट। अटैचमेंट, किसी से आपका अटैचमेंट हो जाता है। अटैचमेंट मीन्स होता है बंधन होना, किसी से बंध जाना। कहते हैं मेरा उसके साथ अटैचमेंट बहुत बढ़िया है, मुझे आ, जैसे मेरा और मेरे फ्रेंड का, मेरे हम दोनों के बीच का अटैचमेंट बहुत अच्छा है। अटैचमेंट मतलब बंधन होना, एक दूसरे से अटैच हो जाना। नेक्स्ट है आपका एज्यूम। एज्यूम मीन्स होता है किसी चीज़ को मान लेना, एज्यूम कर लेना, कल्पना कर लेना कि मान लिया। जैसे मैथ्स में जनरली हम इसको वर्ड को यूज़ करते हैं एज्यूम that, assume कर लो कि भैया ये इसका let the number will be X. तो लेट करना, लेट मीन्स होता है मानना, एज्यूम मीन्स होती है कल्पना करना कि ऐसा होगा। नेक्स्ट पे आते हैं असाइड। असाइड मीन्स होता है एक तरफ, एकांत में। जैसे कहते हैं यार वो तो हमेशा एक तरफ खड़ा रहता है, मतलब he are he standing aside. Aside means होता है एक तरफ, एकांत में। नेक्स्ट पे आते हैं एप्रिशिएट। एप्रिशिएट मीन्स होता है किसी को एप्रिशिएट करना। अगर आपको किसी आपको किसी का काम बहुत अच्छा लगता है तो आप उसको एप्रिशिएट करते हैं, मतलब उसकी सराहना करते हैं, प्रशंसा करते हैं। एप्रिशिएट मीन्स प्रशंसा करना नहीं होता, एप्रिशिएट मीन्स होता है किसी को शाबाशी देना, उसकी बात को, उसके बोलना कि आपने बहुत अच्छा काम किया, उसकी तारीफ़ करना, लेकिन उसके काम को लेके एक एप्रिशिएशन बहुत बढ़िया, आपने बहुत अच्छा किया। तो यहाँ पे आप एप्रिशिएट वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका appetizer. Appetizer means appetizer, appetizer means आपका होता है भूख बढ़ाने वाला। जैसे कहते हैं यार ये समोसे देखकर तो मतलब मेरे को बिल्कुल बहुत तेज़ भूख लग रही है, मुंह में बस पानी आ रहा है, तो एपेटाइज़र हो गया। These samo these fritters are for me appetizer, appetizer, ठीक है।
नेक्स्ट पे आते हैं एपेटाइट। एपेटाइट, जी हाँ एपेटाइट। एपेटाइट मीन्स होता है भूख। जैसे जनरली कहता है मुझे भूख नहीं लगती, I don't feel appetite. Appetite means होता है भूख लगना। भूख होती है ना कि यार मुझे अच्छी भूख लगती है तो मुझे अच्छी एपेटाइट लगती है, आप वहाँ पे वर्ड यूज़ कर सकते हैं एपेटाइट। तो नेक्स्ट पे आते हैं एपोलॉजी। एपोलॉजी, अपोलॉजी होता है, अपोलॉजी, जी हाँ अपोलॉजी मीन्स होता है किसी से क्षमा मांगना। जैसे आप किसी को सॉरी बोलते हैं तो आप उससे क्षमा मांगते हैं, मीन्स आप उससे अपोलॉजी करते हैं। क्या करते हैं उससे आप? अपोलॉजी करते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं एग्जाइटी। जी हाँ एग्जाइटी। एग्जाइटी मीन्स होता है कोई चिंता, सोच। देखिएगा ये एग्जाइटी का थिंकिंग वर्ड में नहीं आएगा, एग्जाइटी का वर्ड आता है किसी चिंता में, सोच में, इस वर्ड का हम जनरली यूज़ करते हैं। एंटिक, एंटिक वर्ड हम कई बार कहते हैं ये तो बड़ा एंटिक पीस है, मीन्स ये बहुत प्राचीन और अनोखा होना। एक हम यहाँ पे एंटिक का वर्ड बहुत प्राचीन मतलब बहुत पुरानी चीज़ से भी जोड़ते हैं, साथ में अनोखा वर्ड भी हो जाता है, मतलब एक बहुत कोई चीज़ अनोखी होनी उस एंटिक वर्ड में आती है। जैसे ये बड़ा ही एंटिक पीस है, दैट मीन्स ये बहुत प्राचीन, पुराना और अनोखा है। ऑलवेज, ऑलवेज, जी हाँ ऑलवेज मीन्स होता है हमेशा। वैसे आप जैसे हमेशा आप इस तरह की बातें करते हैं तो आप ऑलवेज इस तरह की बातें करते हैं। आप इस तरीके से देखिएगा इंग्लिश में पूरा हंड्रेड परसेंट इंग्लिश आप मत बोलिए, लेकिन आप कुछ कुछ वर्ड्स को अगर इंग्लिश में बोलेंगे तो आप बहुत अच्छी इंग्लिश बोलेंगे। तो ऑलवेज, ऑलवेज मीन्स हमेशा। ऑलरेडी, ऑलरेडी मीन्स होता है पहले से ही। जैसे कहते हैं कि यार तैयार हो जाओ, कहता मैं ऑलरेडी तैयार हूँ, मतलब मैं पहले से ही तैयार हूँ, तो ऑलरेडी वर्ड। नेक्स्ट आते हैं हम ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट मीन्स होता है लगभग। ऑलमोस्ट मीन्स कहते हैं हाँ ऑलमोस्टली काम हो ही गया आपका, मतलब लगभग आपका काम हो ही गया, लगभग हो जाना मतलब वो चीज़ हो ही गई है, बस थोड़ी बहुत बची रही, तो हमें ऑलमोस्ट का यूज़ करते हैं। जनरली आपसे कहा जाता है कि आपने प्रोजेक्ट बना लिया, कहते हैं हाँ ऑलमोस्ट हो चुका है, बस थोड़ा बहुत बचा। अलमाइटी, अलमाइटी मीन्स होता है भगवान, सर्वशक्तिमान। जो सर्वशक्तिमान है, जो सबसे ज़्यादा जिसके पास शक्तियाँ हैं, उसको हम अलमाइटी कहते हैं। अलमाइटी हम भगवान को भी कह सकते हैं क्योंकि ईश्वर है, सर्वशक्तिमान होता है। एलिगेशन, जी हाँ एलिगेशन शब्द आजकल बहुत यूज़ करे जाते हैं एक दूसरे पर आरोप। जैसे कि आप आजकल देख रहे होंगे चुनाव का माहौल है, एक दूसरे पर एलिगेशन बहुत लगाते हैं लोग, आरोप लगाते हैं कि इन्होंने ऐसा करा, उन्होंने वैसा करा, आप ऐसा करिए, वो ऐसा करेंगे। तो एलिगेशन मीन्स होता है किसी पर आरोप लगाना। एम, एम मीन्स सबका होता है लक्ष्य। जी हम सब लोग एक एम बनाते हैं कि भैया हमारा एम ये है, हमारा दिन का दिन का एम हो सकता है, हम एक पीरियड वाइज एम ले सकते हैं, हमारा तीन महीने का एम ये है, या फिर हमारी ज़िंदगी का भी एक एम होता है कि भैया हमें ये अपनी लाइफ में करना है, कुछ कर गुजरना है, तो वो एक हमारा एम होता है। एम मीन्स होता है लक्ष्य। एग्रीमेंट, जी हाँ एग्रीमेंट जनरली आप लोगों ने बहुत सुना होगा कि एग्रीमेंट कर लेते हैं। जब भी आप अगर कहीं रेंटेड रहते हैं तो आप रेंट एग्रीमेंट बनाते हैं, अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेस करते हैं तो हर जगह आप एक एग्रीमेंट बनाते हैं। जी हाँ एग्रीमेंट होता है समझौता। जी क्या होता है आपका? समझौता।
अफेक्शन, अफेक्शन मीन्स होता है आपका प्रेम। जी क्या होता है? अफेक्शन मीन्स प्रेम। अब अफेक्शन मीन्स वो वाला प्रेम नहीं होता, लव वाला प्रेम नहीं होता, लव मीन्स भी प्रेम होता है, लेकिन ये अफेक्शन मीन्स होता है किसी चीज़ से प्रेम होना। जैसे कि होता ना कि यार मुझे इस चीज़ से बहुत प्यार है, जैसे मुझे अपने कंप्यूटर से बहुत प्यार है, तो यहाँ पे आप अफेक्शन वर्ड यूज़ करेंगे। My computer affection is my life, मतलब मेरा कंप्यूटर से प्रेम मेरी ज़िंदगी है। नेक्स्ट पे आते हैं एडवांटेज। एडवांटेज मीन्स होता है आपका फ़ायदा। जैसे किसी चीज़ का एडवांटेज कहते हैं यार बहुत एडवांटेज उठा रहे हो, मीन्स आप बहुत फ़ायदा उठा रहे हो। एडवांटेज आप जनरली पॉजिटिव, अ, मतलब में ही इसका यूज़ करते हैं आप। नेक्स्ट होता है आपका एडमायर। एडमायर मीन्स किसी की प्रशंसा करना होता है। जैसे कि मैंने आप एप्रिसिएशन वर्ड यूज़ बोला था, एप्रिसिएशन वर्ड किसी की सराहना करना होता है। अगर कोई बहुत अच्छा कार्य करता है तो हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। एडमायर मीन्स होता है किसी की प्रशंसा करना, किसी की बड़ाई करना, अरे ये बहुत बढ़िया बच्चा है, ये अच्छी से पढ़ाई करता है। जब हम इस तरीके वर्ड यूज़ करते हैं तो उसमें हम उस प्रशंसा करना मीन्स होता है एडमायर। जी क्या होता है आपका एडमायर। एडिक्ट, एडिक्ट जनरली देखिएगा, एडिक्ट आजकल पबजी बैन हो गया, टिकटॉक बैन हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि लोग उसके बहुत ज़्यादा एडिक्ट हो गए थे। एडिक्ट जो छोटे-छोटे बच्चे थे, जो आपके 14 ईयर बिलो बच्चे थे, जो पढ़ाई लिखाई जिनको करना चाहिए, लेकिन वो पबजी और टिकटॉक के एडिक्ट हो गए थे। एडिक्ट मीन्स हो गए तो उनको एडिक्ट ही होना या एडिक्ट मीन्स आदत डालना, उनको इतनी आदत हो गई तो उसके वो हैबिचुअल हो गए थे। हैबिट मीन्स होता है आदत, लेकिन एडिक्ट, एडिक्ट को हम यहाँ पे नेगेटिव में लेंगे कि एडिक्ट होना मतलब जैसे कि ये ड्रग एडिक्ट है। ड्रग एडिक्ट का मतलब होता है कि नशे, नशे करने वाला, नशे में धुत व्यक्ति वो जो होते हैं, जो बिल्कुल जो नशे के आदी हो जाते हैं, तो उनको एडिक्ट कहा जाता है। तो एडिक्ट जैसे आप भी, जैसे टिकटॉक के लोग एडिक्ट हैं, ये पॉजिटिव में नहीं आएगा, ये आपका नेगेटिव वे में ही आएगा एडिक्ट होना। नेक्स्ट आपका एक्वायर। एक्वायर मीन्स होता है अधिकार में कर लेना, अधिकार में कर लेना। एक्वायर जैसे कि मैंने, जैसे आप कह सकते हैं कि महारानी लक्ष्मीबाई, अ, का जो आधिपत्य था, उनकी मृत्यु के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने, अ, उसमें क्या करा, उनको एक्वायर कर लिया था। एक्वायर मीन्स अपने अधिकार में ले लिया था। किसी चीज़ को एक्वायर करना मतलब अपने अधिकार में ले लेना, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम अकॉर्डिंग। अकॉर्डिंग मीन्स होता है के अनुसार, किसी के भी अनुसार होना अकॉर्डिंग। जैसे आप मेरे अनुसार कार्य क्या करें तो आप अकॉर्डिंग टू मी, जैसे अकॉर्डिंग टू मी मेरे अनुसार, मेरे अनुसार, अकॉर्डिंग टू you आपके अनुसार, अकॉर्डिंग टू हिम उसके अनुसार, तो किसी के अनुसार होना उसको अकॉर्डिंग वर्ड यूज़ करेंगे। अब आता है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट मीन्स होता है स्वीकार कर लेना। जी हमें, मैं आपकी बात को एक्सेप्ट करता हूँ, मैं आपकी बात को एक्सेप्ट करता हूँ मतलब मैं आपकी बात को स्वीकार करता हूँ, और मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ मतलब मैं आपकी बात से सहमत हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सेप्ट मीन्स क्या हो गया, आप उसको किसी चीज़ को स्वीकार कर रहे हैं, जैसे कि एक्सेप्ट कर रहे हैं मतलब आपने स्वीकार, जैसे मैंने आपको गिफ्ट दिया और आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया, मीन्स आपने उसको स्वीकार कर लिया। अब आता है एब्जॉर्ब। एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब मीन्स होता है सोखना, किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करना कहते हैं ना। देखिएगा ऑब्जर्वेशन अलग होता है और एब्जॉर्ब अलग होता है। एब्जॉर्ब मीन्स कैसे होता है कि जैसे मान लीजिए आ, कोई किसी चीज़ को सोख लेती है उसको एब्जॉर्ब कहते हैं। और ऑब्जर्वेशन मीन्स होता है कि जब हम किसी चीज़ को ऑब्जर्वेशन में रखते हैं मतलब हम उसमें ध्यान लगा कर देख रहे होते हैं कि उसमें क्या चल रहा है। और एब्जॉर्ब मतलब होता है एक चीज़ का दूसरी चीज़ को क्या कर रहा है ना, सोख लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट पे हम आते हैं एबिलिटी। एबिलिटी मीन्स होता है क्षमता। देखिए कैपेसिटी मीन्स भी क्षमता ही होता है और एबिलिटी मीन्स भी क्षमता होती है, लेकिन कैपेसिटी मीन्स होता है कि हम अपनी इनर, अपने तरफ हमारी कितनी एनर्जी, हमारी पावर है। और एबिलिटी मीन्स यहाँ पे आपकी काबिलियत की बात होती है कि आप कितने काबिल हैं उस चीज़ के। तो यहाँ पे उस चीज़ के लिए हम क्षमता वर्ड यूज़ करेंगे, एबिलिटी यूज़ करेंगे। तो इसी के साथ आपकी टोटल जो A SERIES की जो वोकेबलरीज थी, जो हमें जनरल कॉमनली हम यूज़ करते हैं, वो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। तो होप you guys आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और हाँ कमेंट कर दीजिए आपको ये वीडियो कौन कैसा लगा, आपको क्या इसमें कुछ मिस लगा, क्या आपको कुछ कमी लगी इस वीडियो में। अगर आपको कमी लगी हो तो आप कमेंट करें, अगर आपको अच्छा वीडियो लगा तो भी आप कमेंट करें, अगर और आप आगे किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो उस पर भी आप कमेंट करें। और हाँ, अगर आपने अभी तक बहुत, अगर आपको इंग्लिश सीखना है, वाकई में आप सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल में बहुत सारी वीडियोस हमने इंग्लिश की डाली हुई हैं, जो पॉइंट टू पॉइंट हम बात करते हैं, फालतू की बकवास बिल्कुल नहीं करते कि एक घंटे में सीख लो, दो घंटे में सीख लो, ये ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो हम लोग उस पर फालतू में बात भी नहीं करते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी तरीके से आप वीडियो देखते रहिए और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करते रहिए। Thanks for watching.